देखो बेटा, तुम एक बार वनीत को अपने जहन से निकाल कर तो सोचो, ये लड़का भी बहुत अच्छा है अब हम उनके गर से ओकर आये हैं तो अब मुझे भी यही लग रहा है, कि ये रिष्टा सच में तुम्हारे लिए बहुत अच्छा तो मतलब आप भी अब अब्बू की साइड पर हो गई हैं, मैं तुम्हारे साइड पर हो देखो बेटा, इस उमर में वक्ती पसंदीद्गी हो जाती लेकिन शादी तो उमर बज़का साथ है ना ये लिड़का बहुत अच्छा है, पढ़ा लिखा है, पूरी फैमिली बहुत अच्छी सेट है और वलीद के हालाद तुम्हारे सामने उसे भी जिन्दगी में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी सदीग की भाई के जाने के बाद तो पूरा फानदान ही बिखर गया इस सारी बात है आप क्या रही है अगर उनके हालाद बदल के मतलब हम लोग अपना रवाईया उनके साथ बतल तो कौन सा रवाईया? हमने कौन सा रिष्टा किया था जो तोड रहे हैं उनसे? और तुमेना भी अस्मा या वलीद से किसी किसम की कोई बात करने की ज़रूरत नहीं मैं खुदी जाकर बेवी बाजी को बता दूँगे किसी किसी कि ज़रूरत नहीं ज़रूरत नहीं ज़रूरत नहीं